CTET की परीक्षा की तिथि नजदीक आ रही है और दिसंबर 2021 में ऑनलाइन ये एग्जाम होगा। ऐसे में जितने भी स्टूडेंट हैं जो जो परीक्षा की तैयारी कर रही हैं, इस परीक्षा में क्वालिफाई करने के लिए आपको जरूरी है कि सीडीपी की तैयारी आपकी बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो। इसकी तैयारी अच्छे से करें, क्योंकि सेक्शन क्योंकि इस सेक्शन से पेपर वन और पेपर टू दोनों में क्वेश्चन आएंगे। और इस बात को ध्यान में रखते हुए वाइगोत्स्की, जीन Piaget और Kohlberg के सिद्धांतों के अंदर से question based on Piaget, Kohlberg, Vygotsky theories पर आधारित हम एमसीक्यू क्वेश्चन आपके साथ लेकर आ रहे हैं, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो हर एक क्वेश्चन देखना है, back to school के चैनल को सब्सक्राइब करना है और चलिए आपके जितने नंबर आए उतने बताने हैं। चलिए पहला क्वेश्चन, Piaget ने विकास को नियंत्रित करने वाला जैविक कारक जिसको महत्व दिया है वो क्या है, बताइए। देखिए सामाजिक संपर्क, क्योंकि याद रखना वाइगोत्स्की, देखिए Piaget ने विकास को नियंत्रित करने वाले जैविक कारक को महत्व दिया, जबकि वाइगोत्स्की ने किसे महत्व महत्वपूर्ण बताया? सामाजिक संपर्क को, यानी कि समाज को। समाज का नाम आते ही वाइगोत्स्की। बच्चा समाज की मदद से बहुत कुछ सीखता है। दूसरा, जब वयस्क सहयोग से सामंजस्य कर लेते हैं तो वो बच्चों के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाते हैं। उसे क्या कहा जाता है, बताइए क्या कहा जाता है? यानी कि मान लीजिए कुछ बच्चे अपने आप जो कुछ कर पाते हैं, ठीक है, वो जेड ए डी होता है, zone of achieved development, plus बड़ों की मदद, स्काफोल्डिंग, उसको जुड़ने के बाद क्या बन जाता है? जेड पी डी, समीपस्थ विकास का क्षेत्र। तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर होगा। वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के अनुसार क्वेश्चन तीन, बताइए आंसर क्या होगा, बताइए। वाइगोत्स्की के अनुसार संस्कृति और भाषा संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बिल्कुल ठीक है, जो सोसाइटी है और जो लैंग्वेज है वो कॉग्निटिव डेवलपमेंट में इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएंगे। तो यहां पर तो हमें ऑप्शन नंबर वन ही जो है राइट आंसर मिल गया। नेक्स्ट, वाइगोत्स्की तथा Piaget है कि परिप्रेक्ष्य में एक प्रमुख विभिन्नता है, यानी कि एक तरफ है आपके वाइगोत्स्की और दूसरी तरफ है Piaget, दोनों के बीच के कंसेप्टों में क्या फर्क है बताइए। व्यवहारवादी सिद्धांतों की उनकी आलोचना, बच्चों को एक पालन पोषण का परिवेश उपलब्ध कराने की भूमिका, भाषा और चिंतन के बारे में उनका दृष्टिकोण। देखिए Piaget क्या बोलते थे? Piaget बोलते थे कि लैंग्वेज सेकंड, थॉट फर्स्ट। लेकिन वाइगोत्स्की के विचार इससे अलग थे, तो दोनों के विचार तीसरे ऑप्शन यानी भाषा और चिंतन के बारे में उनका दृष्टिकोण एक दूसरे से अलग था। वाइगोत्स्की के अनुसार आधारभूत मानसिक क्षमताओं को मुख्य रूप से किसके द्वारा उच्चतम संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में बदला जा सकता है? सामाजिक पारस्परिक क्रिया के द्वारा, ठीक है, यानी कि समाज के द्वारा। किसके द्वारा? समाज के द्वारा। समाज का नाम आते ही देखिए, वाइगोत्स्की का नाम आते ही आपको आंसर में क्या ढूंढना है? समाज। तो यहां पर समाज, ऑप्शन नंबर ए। Kohlberg के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में डिसीजन लेने में शामिल जो थिंकिंग प्रोसेस है उसे क्या कहा जाता है? बताइए क्या कहा जाता है? नैतिक तर्कणा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नैतिक तर्कणा, ठीक है। आंसर आएगा option number D. Important question है ये, ध्यान रखना। नेक्स्ट, एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है, आप यह मेरे लिए करें मैं आपके लिए यह करूंगा। यह बच्चा कुबुल वर्कर की नैतिक तर्कणा की किस अवस्था के अंतर्गत आएगा? बताइए। ये सहायक उद्देश्य अभिमुखीकरण, इसके अंदर होता है तुम ये करो मैं वो करूंगा, मैं वो करूंगा, सीधी सी बात है, तुम ये करो मैं वो करूंगा। नेक्स्ट, Kohlberg के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। कैसे कर सकता है? कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए उस पर कठोर निर्देश देकर, धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर, व्यवहार के स्पष्ट नियम बनाकर, नैतिक मुद्दों व मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। ऑप्शन नंबर जो डी है वो बिल्कुल यहां पर क्या है, वो बिल्कुल यहां पर ठीक है। कौन सा ऑप्शन यहां पर ठीक है? ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट, Kohlberg के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे माना जा सकता है? बताइए किसे माना जा सकता है? उनका विश्वास है कि बच्चे नैतिक दार्शनिक है, बिल्कुल नहीं है। उनके सिद्धांत ने संज्ञानात्मक परिपक्वता, मेंटल मैच्योरिटी और नैतिक परिपक्वता के बीच एक संयोग का समर्थन किया है, ये बिल्कुल ठीक है। देखिए Kohlberg के सिद्धांत को इस तरीके से माना जा सकता है। नेक्स्ट, Kohlberg के सिद्धांत की प्रमुख आलोचना क्या है? बताइए, मेन आलोचना क्या थी उनके सिद्धांत की? देखिए Kohlberg ने पुरुष और महिलाओं की नैतिक तार्किक ना नैतिक तार्किकता ने सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया। ये वाला ऑप्शन नंबर डी, ये पूछा गया क्वेश्चन है, काफी बार इंपॉर्टेंट है। Kohlberg ने जो पुरुष और महिलाओं की जो नैतिक तार्किकता है उसमें सांस्कृतिक विभिन्नताओं को बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं दिया, ये उनकी आलोचना है। नेक्स्ट, Piaget के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की सेकंड स्टेज कौन सी है? बताइए सेकंड स्टेज कौन सी है? सेकंड स्टेज है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पहली क्या है? पहली ये जो है आपकी ये फर्स्ट स्टेज है, ये आपकी सेकंड स्टेज है, ये आपकी थर्ड स्टेज है और ये आपकी फोर्थ स्टेज है। नेक्स्ट, जीन Piaget के अनुसार प्रस्तुत संरक्षण के प्रत्यय से तात्पर्य है कि कंजर्वेशन का मतलब क्या है, संरक्षण का मतलब क्या है। जीन Piaget का चैप्टर मैंने आपको करवाया था, उसमें सारी चीजें करवा रखी हैं, यूट्यूब पर देख लीजिएगा। बताइए आंसर क्या है जल्दी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए संरक्षण का मतलब है कुछ भौतिक गुण धर्म वही रहते हैं चाहे बाहरी आकृतियां बदल जाएं, ठीक है। यानी कि एक लीटर पानी चाहे आप एक बड़े बोतल में डाल दो या एक ऐसी बोतल में डाल दो, सेम रहेगा। तो आंसर होगा सी। Piaget के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है क्या कहलाती है? स्कीमा कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? स्कीमा कहलाती है। स्कीमा स्कीमा को बोला जाता है ज्ञान या इंफॉर्मेशन के पैकेट, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, एक 12 साल का बच्चा यह समझता है कि एक मेज का वजन वही रहता है चाहे वह दाएं हो या उल्टी हो, उसमें किस सिद्धांत को समझाएंगे आप बताइए? संरक्षण के सिद्धांत को। किसके? संरक्षण के सिद्धांत को समझाएंगे। नेक्स्ट, जीन Piaget के अनुसार अनुकूलन डैश के द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है मुझे बताइए? आत्मसातीकरण व व्यवस्थापन के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहां पर जो होगा बिल्कुल ठीक होगा। 15 में से कितने नंबर आए मुझे बताइएगा। आप सभी लोग जो है लंबी वीडियोस पसंद नहीं करते, छोटी छोटी वीडियोस ही जो है आप लोग पसंद करते हैं, तो मैंने सोचा कि जैसे लोग पसंद करते हैं वैसी चीज़ें देनी चाहिए। It is better कि जैसा लोग चाहें उन्हें वैसा दो, वैसा नहीं जैसा आप देना चाहो। तो इसीलिए छोटी छोटी वीडियोज़ आपके लिए आ रही हैं। अच्छा ही लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों तक। जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर क्या करेंगे, उसके अंदर जो है ऐसे ही क्वेश्चन लेकर आऊँगा। और जो सेशन होता है हमारा कितने बजे वाला, 9 बजे वाला, उसके अंदर अपने आप को ज़रूर एनरोल करें। और हमारी वेबसाइट जो है back to schools dot in, उसके ऊपर जाकर टेस्ट सीरीज़ ज़रूर लें और वहाँ पर अपने टेस्ट दें ताकि आपको पता लगे कि आपकी तैयारी कितनी है और आपको एग्जाम से पहले ही सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाए। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा। टेक केयर दोस्तों, ख्याल रखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ना करना भूल करना ना भूलें। Take care.